Oppo Reno 8T 5G versus Realme 10 Pro Plus 5G। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग इन दो phone का कंपैरिजन करने वाले हैं एंड मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कौन सा आप लोगों के लिए बेस्ट phone रहने वाला है इन दोनों phone में से। सो हेलो गाइस, मेरा नाम है केशव। आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग जिन दो phone का कंपैरिजन करने वाले हैं उन दो phone का नाम मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुका हूं। तो अगर आप लोग को वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर लेना, हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम पर ही फॉलो कर देना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब करते हैं इस वीडियो को जल्दी से स्टार्ट। तो अभी सबसे पहले बात करते हैं अपने ओप्पो। वैसे एक चीज़ बताता हूँ, आप ओप्पो का phone बाय करो या रियलमी का phone बाय करो, पैसे तो भाई बीबी के इलेक्ट्रॉनिक्स पे ही जाने हैं एंड दोनों ही कंपनी आपको चाइनीज में मिलती है, तो ये चीज़ मैं आपको बताता हूँ। बाकी हाँ, अभी शुरुआत करते हैं अपने Oppo Reno 8T 5G से। तो इस phone में आपको मिलता है एक सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस का फुल एच डी प्लस का ओलेड पैनल, पंच होल के साथ वन ट्वेंटी हर्ट्ज का आपको हाई रिफ्रेश रेट मिलता है एंड phone में आपको मिलता है मुड़ा हुआ पैनल यानी कि कर्व पैनल। बाकी बैक साइड आपको मोस्ट प्रोबेबली ग्लास की मिलती है एंड बैक साइड में आपको तीन कैमरे मिल जाते हैं। वहीं बात कर लेते हैं अपने Realme 10 Pro Plus 5G की। तो इस phone में भी आपको सेम साइज का पैनल मिलता है, सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस का फुल एच डी प्लस का ओलेड पैनल, पंच होल के साथ वन ट्वेंटी हर्ट्ज का high refresh rate, curve panel भी आपको मिलता है। बाकी इस phone में आपको बैक साइड प्लास्टिक की मिलती है, हंड्रेड परसेंट श्योर होकर मैं बोल रहा हूँ। एंड बैक साइड में आपको तीन कैमरे मिलते हैं। अभी बात करते हैं अपने ओप्पो के कैमरे की। तो इस phone में जो आपको प्राइमरी कैमरा मिलता है आपको एक सौ आठ मेगापिक्सल का मिलता है, दूसरा कैमरा आपको दो मेगापिक्सल का एंड तीसरा कैमरा आपको दो मेगापिक्सल का अगेन मिलता है, यानी कि अल्ट्रा वाइड के अंदर पत्ता पत्ता साफ कर दिया। बाकी phone से आप लोग मैक्स फुल एचडी के अंदर वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे एंड उसी के साथ आपको थर्टी टू मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है। सो सेल्फी वाइज अच्छा phone है, बट हाँ अल्ट्रा वाइड नहीं है तो मैं इस phone को बिल्कुल भी बाय नहीं करूँगा। बाकी बात करते हैं अपने रियलमी के phone की। तो इस phone में आपको प्राइमरी कैमरा एक सौ आठ मेगापिक्सल का मिलता है, इधर आपको एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड मिलता है, तो ये चीज़ बढ़िया है। बाकी उसी के साथ आपको दो मेगापिक्सल का मैक्रो शॉट मिलता है, तो देख लेना ये चीज़ आपको पसंद है नहीं है, दो मेगापिक्सल का मैक्रो शॉट। बाकी phone से आप लोग मैक्स फोर की रिकॉर्डिंग कर पाओगे एंड उसी के साथ आपको सिक्सटीन मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है। अगर आप लोग देखोगे ना प्राइमरी कैमरे का आउटपुट तो आपको ओप्पो बढ़िया मिलेगा, बट वहीं अल्ट्रा वाइड होने की वजह से मैं तो भाई रियलमी को ग्रैब करना चाहूँगा, क्योंकि रियलमी का डिसेंट मेरे को कैमरे का आउटपुट लगता है। बट हाँ, ओप्पो का अच्छा है प्राइमरी कैमरे का एक सौ आठ मेगापिक्सल की बात कर लो या फिर थर्टी टू मेगापिक्सल की बात कर लो, तो आपको जो कैमरे का आउटपुट मिलेगा प्राइमरी कैमरे से वो आपको ओप्पो के साथ बढ़िया मिलेगा। बट ओवरऑल जो मेरे को पैकेज अच्छा लग रहा है वो रियलमी का लग रहा है। वैसे मैं आपको फ्रैंकली बताऊँ, मैं दोनों में से कोई सा ही phone बाय नहीं करूँगा, पच्चीस हज़ार या तीस हज़ार पे दोनों में से कोई सा भी phone मैं बाय नहीं करूँगा। मैं आपको आगे जाके बताऊँगा कि आप लोग किन phone की तरफ जा सकते हो इन दोनों phone को स्किप करके। बाकी बात करते हैं प्रोसेसर की, तो अपने ओप्पो के phone में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन का सिक्स नाइन्टी फाइव का प्रोसेसर, जो कि आपको एक सिक्स एन एम का प्रोसेसर मिलता है, ऑक्टा कोर का प्रोसेसर है, एड्रीनो का छः सौ उन्नीस का आपको जी पी यू मिलता है। वहीं बात करते हैं अपने रियलमी की, तो इस phone में आपको मिलता है डायमेंसिटी वन जीरो एट जीरो का प्रोसेसर, जो कि आपको एक सिक्स एन एम का प्रोसेसर मिलता है, ऑक्टा कोर का प्रोसेसर है, माली जी सिक्सटी एट का आपको जी पी यू मिलता है। बात करते हैं बैटरी की, तो अपने ओप्पो के phone में आपको मिलती है चार हज़ार आठ सौ एम एच की बैटरी, टाइप सी का पोर्ट मिलता है। phone आपकी सिक्सटी सेवन वोट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है एंड आपको सिक्सटी सेवन वोट का ही फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर मिलता है। बात करते हैं अपने Realme 10 Pro Plus 5G की, तो इस phone में आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है, टाइप सी का पोर्ट मिलता है, phone आपकी सिक्सटी सेवन वोट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, बट आपको बॉक्स के अंदर एट्टी वोट का फास्ट चार्जर मिलता है, बट phone आपकी सिक्सटी सेवन वोट की फास्ट चार्जिंग से ही चार्ज होगा, ऐसा अस्सी अस्सी वोट से चार्ज नहीं होगा। देखो अगर आप लोग देखोगे तो प्रोसेसर एंड बैटरी डिपार्टमेंट आपको दोनों ही जगह रियलमी बढ़िया मिलता है। तो मैं आपको एक चीज़ तो बता सकता हूँ, अगर आप लोग इन दोनों phone में से कंफ्यूजन थी ना कौन सा phone बाय करना है, तो आप लोग रियलमी बाय करो, ओप्पो को आप लोग बिल्कुल स्किप कर दो। बट हाँ, ओप्पो में एक चीज़ बढ़िया लगती है कि भाई थर्टी टू मेगा पिक्सल की सेल्फी है। अगर आप लोग वीलॉगिंग वगैरह करने का शौक रखते हो देन डेफिनेटली आप लोग ओप्पो की तरफ जा सकते हो। बट और कोई रीज़न नहीं ओप्पो को बाय करने का, वैल्यू फॉर मनी तो मैं दोनों ही phone बोलूँगा नहीं है। बाकी बात करते हो कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की, तो अपने रियलमी के phone में आपको थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक नहीं मिलता, phone आपको वन सेवेंटी सेवन ग्राम का मिलता है। बाकी आपको phone के अंदर कोई भी मेमोरी कार्ड का स्लॉट नहीं मिलता, स्टीरियो स्पीकर मिलता है, वाइड वाइल एल वन का सपोर्ट मिलता है, ग्यारह बैंड मिलता है फाइव जी के, L P D four X RAM type मिलती है, यूएफएस टू पॉइंट टू का स्टोरेज टाइप मिलता है, अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैन मिल जाता है, फेस अनलॉक का ऑप्शन मिलता है, थ्री सिक्सटी हर्ट्ज का टच रिस्पॉन्स रेट मिलता है, नाइन फिफ्टी निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है, Android thirteen out of the box मिल जाता है, Realme U I four point O मिलता है। बात करते हैं अपने Oppo Reno eight T five G कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की, तो इस phone में आपको थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक नहीं मिलता। इधर आपको डेडिकेटेड कार्ड स्लॉट मिलता है, L P D four X RAM type मिलती है, यूएफएस टू पॉइंट टू का स्टोरेज टाइप मिलता है, Android thirteen out of the box मिल जाता है, कलर ओ एस मिलता है, चार सौ नौ की पीपीआई मिलती है, आठ सौ नीट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है, अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट्स का मिल जाता है, स्टीरियो स्पीकर मिलता है, वन एट्टी हर्ट्स का, और वन एट्टी हर्ट्स नहीं, वन एट्टी ग्राम का आपको phone मिलता है सेवन पॉइंट एट एम एम की थिकनेस के साथ। अभी बात करते हैं वेरिएंट एंड प्राइस की, तो अपने ओप्पो के phone के अंदर आपको एट जी बी की RAM, one twenty eight G B की रोम मिलती है तीस हज़ार के प्राइस पे। वही अपने रियलमी के phone के अंदर आपको सिक्स जी बी की RAM, one twenty eight G B की रोम मिलती है पच्चीस हज़ार के प्राइस पे। तो दोनों ही phone का हमने बेस्ट वेरिएंट की बात करी है, ओप्पो में से आपको एक ही वेरिएंट मिलता है। वही रियलमी के अंदर आपको सिक्स जी बी की RAM, one twenty eight G B की रोम मिलती है पच्चीस हज़ार के प्राइस पे। देखो पच्चीस हज़ार पे रियलमी बाय करने का तो क्या है, मैं आपको बिल्कुल मना कर दूंगा, नहीं भाई रियलमी को पच्चीस हज़ार पे बिल्कुल बाय नहीं करना। इससे बेटर phone जो होते हैं ना उनकी मैं वीडियो लाता रहता हूँ जो भी उस प्राइस पे, क्योंकि मैं ये नहीं बता सकता कि अभी ये phone बेस्ट है, ऐसा नहीं होता। कोई भी phone मान लो अभी कभी कभार क्या होता है, आईको का कोई बत्तीस तैंतीस हज़ार का phone है वो पच्चीस हज़ार का मिल जाता है, तो उस टाइम पे भाई वो बढ़िया है। बाकी कोई भी phone होता है, मान लो कभी कोई किसी और कंपनी का मोटो का कोई phone है, वो उसका नॉर्मल प्राइस पैंतीस हज़ार है, बट सेल वगैरह में कार्ड वगैरह अप्लाई करने के बाद पच्चीस का पड़ रहा है, तो वो वाला phone बढ़िया। तो ऐसे कोई phone बढ़िया नहीं है, बट हाँ उस टाइम पर जब भी कोई phone आएगा, मतलब आने वाले फ्यूचर में जब भी सेल आएगी, उस टाइम पर जो phone पच्चीस हज़ार पर होगा, जो सबसे बेस्ट डील के साथ होगा, वो मैं आप लोगों को वीडियो बना के बता दूंगा। तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। हेलो मेरा हो गया प्रमोशन। अभी बात करते हैं भाई कौन सा phone कहाँ पर आगे निकलता है। वैसे उस पॉइंट पर जाने से पहले अगर आप लोग को वीडियो पसंद आ रही तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, एंड अगर आप लोगों को कुछ भी डाउट है ना तो आप लोग मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दो, वहाँ पर मैं आपको ऑन the spot reply करता हूँ। अभी बात करते हैं कौन सा phone कहाँ पर आगे निकलता है। देखो ओप्पो में भी इधर आपको ग्लास बैक मिलती है, बट जैसे मैं कंफर्म होगा मैं आपको पिन कमेंट में बता दूंगा। बट हाँ ओप्पो पे ये बेनिफिट मिलता है कि थर्टी टू मेगा पिक्सल की आपको सेल्फी मिलती है एंड हाँ कार्ड स्लॉट भी मिल जाता है, तो ये वाला सीन भी बढ़िया ओप्पो के साथ। बट मेरे को नहीं लगता भाई वन ट्वेंटी एट जी बी के साथ ज़्यादातर लोगों को कार्ड स्लॉट की जरूरत पड़ती होगी। बाकी बात करते हैं अपने रियलमी की, तो रियलमी के phone में मैं आपको प्लस पॉइंट बताता हूँ। जैसे कि इस phone में आपको फोर के रिकॉर्डिंग मिलती है, एट मेगापिक्सल का, हाँ मतलब एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड मिलता है, बट मिलता तो है कम से कम, ये बात है। प्रोसेसर आपको बेटर मिल जाता है, बैटरी आपको अच्छी मिल जाती है एंड फास्ट चार्जर भी आपको ज़्यादा वाला मिल जाता है। हाँ phone नहीं हो रहा बट स्टिल फास्ट चार्जर तो आपको ज़्यादा बढ़िया मिलता है। Phone आपको वन सेवेंटी सेवन ग्राम का मिलता है, नाइन फिफ्टी निट्स की पीक ब्राइटनेस भी आपको मिल जाती है, तो ये चीज़ भी बढ़िया है। आउटडोर विजिबिलिटी आपको अच्छी मिल जाती है। तो मैं तो ये बोलूँगा अगर आप लोग इन दोनों phone में से कंफ्यूजन थी कौन सा phone लेना चाहिए तो आप लोग रियलमी लो। बट हाँ वैल्यू फॉर मनी दोनों ही नहीं है। जो भी phone फ्यूचर में सेल में पच्चीस हज़ार के प्राइस पे सबसे बड़ी आपको डील प्रोवाइड करेगा उस phone का नाम मतलब वीडियो आ जाएगी और उसके ऊपर इतना कोई इशू वाली बात है नहीं, उस चीज़ के लिए आप बिल्कुल सॉर्टेड रहो, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। बाकी हाँ, अगर आप लोगों को कुछ भी डाउट वगैरह तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करके पूछ लेना। अगर आपको जानना है, मान लो आ, मैं वीडियो नहीं डाल पा रहा है, कुछ भी रीज़न है, मान लो कभी उस टाइम पे नहीं आया, आप लोगों को अर्जेंट ही कोई बाय करना है, तो मैं आप, आप अपनी रिक्वायरमेंट बताओ मेरे को इंस्टाग्राम पे, मैं आपको वहीं पे बता दूंगा कौन सा phone बढ़िया आप लोग की रिक्वायरमेंट के हिसाब से। बाकी अगर आप लोग को वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को अपने फ्रेंड का शेयर कर लो, हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगली किसी बढ़िया ओपीओजी वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।